Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College Kaka. तो भाई बहुत बढ़िया खुशखबरी आप लोगों के लिए आ गई है। जैसे कि हमने पहले पिछले साल भी आपको बताया था कि एनएमसी का जो फी रेगुलेशन बिल है पास हो गया था ऑलरेडी संसद से। अब ये क्लियर हो गया है कि इस साल से ही यानी 2022-23 का जो सेशन है इसी से ही वो रूल अप्लाई होने जा रहा है। तो भाई कैसे कंफर्मेशन मिली? सबसे पहले एक इस तरह की आरटीआई लगाई गई, जो कि कोर्ट में आरटीआई लगाई जाती है किसी चीज को जानने के लिए। तो एक डॉक्टर हैं, उन्होंने आरटीआई लगाई और उसमें पूछे कुछ पांच क्वेश्चंस उन्होंने। हालांकि वो क्वेश्चंस उन्होंने पीजी यानी NEET पीजी के लिए पूछे थे, लेकिन उनमें एक क्वेश्चन ये भी था कि क्या जो एनएमसी रेगुलेशन बी, जो फीस का रेगुलेशन का बिल है वो इसी साल लागू होने जा रहा है या कब से होगा, आप बताइए। तो रिटर्न में जो उन्हें वापस आंसर मिला है उस लेटर की कॉपी भी उन्होंने दिखाई है, उसमें उन्होंने ये बता दिया है कि इसी साल यानी एनएमसी ने लिख करके दिया है उन्हें कि इसी साल 2022-23 सेशन से ही ये फीस बिल लागू होने जा रहा है। अब क्या है इसके अंदर? इसके अंदर यह है कि जो बच्चों के मार्क्स थोड़े से कम रह जाते हैं, देखिए हमें पता है कि कट ऑफ जाती है, let's say कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए कट ऑफ गई है 600 मार्क्स, यानी 600 नंबर पर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन हो रहा है। तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में बच्चा एडमिशन नहीं ले पाता है, 580, 570, 550 नंबर वाला बच्चा क्या करता है, वो सोचता है वापस ड्रॉप करूंगा क्योंकि मेरे पास इतना अफोर्ड करता नहीं हूं मैं, इतना पैसा नहीं है मेरे पास। अब इस बिल से क्या हो जाएगा, प्राइवेट कॉलेजेस की 50% सीटें उन पर गवर्नमेंट की ही फीस लगेगी, यानी गवर्नमेंट कॉलेज की जो फीस होती है किसी में 10,000, 15, 20,000, 30,000, मतलब बहुत नॉमिनल होती है एक साल के लिए, वही फीस प्राइवेट कॉलेज की 50% सीटों पे लगेगी। यानी अगर किसी प्राइवेट कॉलेज में 100 सीट्स हैं तो उनमें से 50 सीट्स कन्वर्ट हो जाएंगी ऐसी फीस पर, यानी कि उनमें गवर्नमेंट की फीस लगने वाली है। तो भाई इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है? इंपैक्ट ये होगा कि जो कट ऑफ है, देखिए गवर्नमेंट की कट ऑफ अगर 600 जाती है, let's say general की हम कह रहे हैं 600 जाती है, तो प्राइवेट में हम कह सकते हैं 500, 520, 530, इसके ऊपर वाले जो बच्चे हैं अब उन्हें फिर से ड्रॉप लेने की जरूरत नहीं है। अगर उन्हें बहुत अच्छा एम्स नहीं चाहिए या उन्हें ये नहीं है कि मुझे तो गवर्नमेंट में ही पढ़ना है, अगर उन्हें अपना साल बर्बाद नहीं करना, वो चाहें तो प्राइवेट कॉलेज में अपना एडमिशन ले सकते हैं और फीस उनकी वही लगेगी। तो इससे एक चीज तो ये होने वाली है। दूसरी क्या हो सकती है जो कि चांसेस हैं कि जो बची हुई 50% सीट्स हैं, मे बी हो सकता है कि उस पे कॉलेजेस अपनी फीस बढ़ाएं, चांसेस है। कारण यह है कि जब 50% सीटों पे फीस कम हो जाएगी तो कॉलेज कैसे सर्वाइव करेगा, उसे भी तो फीस बनानी है, पैसा बनाना है, तभी तो प्राइवेट कॉलेज उसने खोला होगा। तो हो सकता है कि बची हुई 50% सीट्स पे वो अपनी फीस बढ़ा दें और ऐसी 50% सीटें जिन पे गवर्नमेंट की सीट होने जा रही है, मैं मान के चल रहा हूं कि उनका कट ऑफ भी बहुत डाउन नहीं होगा। हालांकि पहला साल है, पता चलेगा किस तरह से क्या जाएगा, बट एक तरीका रहेगा कि हर बच्चा चाहेगा कि हमें तो साल वेस्ट नहीं करना है, हमें एडमिशन मिल जाए। तो ओवरऑल ये सब चीजें हैं।
आप लोगों के लिए कंप्लीट काउंसलिंग डिटेल, किस तरह से काउंसलिंग होगी, क्या होगी, हम लेकर के आ रहे हैं हमारे दूसरे चैनल यानी NEETkakaJEE पर वीडियो आने वाला है। दोनों चैनल्स NEETkakaJEE और College Kaka को आप सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर हमसे काउंसलिंग करवानी है, हेल्प लेनी है हमारे पेड काउंसलिंग की, तो नीचे जो नंबर दिख रहे हैं उस पर आप व्हाट्सएप करिए, व्हाट्सएप प्लीज आप कर सकते हैं और डिटेल ले सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं, काउंसलिंग करवा सकते हैं। Thank you.